Hello, welcome to Y Securities. आज हम लोग वाई सिक्योरिटीज़ के रिसर्च पोर्टल पर KSE-100 Index की लाइव परफॉर्मेंस को डिस्कस कर रहे हैं। इस वक्त KSE-100 Index 43,507.63 points के ऊपर मौजूद है। 11.62 पॉइंट्स मार्केट अभी तक लूज़ कर चुकी है और 0.03% का नेगेटिव चेंज भी बनाया है। मार्केट में अभी तक जो वॉल्यूम ट्रेड हो चुका है वो 49.36 मिलियन शेयर्स मार्केट में ट्रेड हो चुके हैं। मार्केट परफॉर्मेंस के लीडर्स में W T L, D S L, Synergy, P I B T L और टेलीकार्ट मौजूद है। डब्ल्यू टी एल में 19.21 मिलियन शेयर्स की ट्रेडिंग अभी तक मार्केट में हो चुकी है। डी एस एल में 8.9 मिलियन शेयर्स की ट्रेडिंग हो चुकी है। सिनर्जी में 8.5 मिलियन शेयर्स की ट्रेडिंग हो चुकी है। P I B T L में 6.25 मिलियन शेयर्स की ट्रेडिंग अभी तक हो चुकी है। टेलीकार्ट में 5.61 मिलियन शेयर्स की अभी तक मार्केट में ट्रेडिंग हो चुकी है। इंडाइसेस में आते हैं। इस वक्त करंट स्टेटस को अगर इंडेक्स के देखें तो हमारे पास करंट स्टेटस में हमारे पास सीमेंट का सेक्टर नेगेटिव है, साथ साथ टेक्नोलॉजी और पावर जनरेशन का सेक्टर भी नेगेटिव मौजूद है। ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन का सेक्टर भी नेगेटिव मौजूद है। फर्टिलाइज़र और कमर्शियल बैंक का सेक्टर इस वक्त पॉजिटिव मौजूद है और रिफाइनरी और इंजीनियरिंग का सेक्टर भी इस वक्त हमारे पास स्लाइटली पॉजिटिव में बरकरार है। इंडेक्स की ओपनिंग हुई, इंडेक्स ने अपना इंटरडे लो बनाया 43,375.51 पॉइंट्स का और लूज़ करे 147.04 पॉइंट्स और इसने अपना इंटरडे हाई बनाया अभी तक 43,686.35 पॉइंट्स का और गेन करे 163.8 पॉइंट्स। कॉन्स्टिट्यूएंट्स मार्केट में पॉजिटिव 40 है, नेगेटिव 47 है और अनचेंज 13 है। मार्केट में अभी तक जो मार्केट वॉल्यूम ट्रेड हो चुका है 49.52 मिलियन शेयर्स की ट्रेडिंग अभी तक मार्केट में हो चुकी है। As compare to the day before yesterday market में वॉल्यूम क्लोज हुआ था 64.53 मिलियन शेयर्स का। मार्केट क्या अगर मार्केट मैप की समरी की बात करें तो इस वक्त मेरा मार्केट मैप ओपन हुई हुई है। KSE-100 Index का अगर मार्केट मैप देखें तो रिफाइनरी के सेक्टर में सिनर्जी जो है वो इस वक्त हमारे पास पॉजिटिव है और अटक रिफाइनरी और नेशनल रिफाइनरी भी पॉजिटिव मौजूद है। कमर्शियल बैंक ओवरऑल हमारे पास पॉजिटिव मौजूद है। पावर जनरेशन में के इलेक्ट्रिक नेगेटिव बरकरार है। हब पावर भी नेगेटिव है, लेकिन कैपको हमारे पास इस वक्त पॉजिटिव में मौजूद है। ट्रांसपोर्ट में P I B T L positive मौजूद, टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन में टी आर जी नेगेटिव मौजूद है, एवेंशन भी नेगेटिव मौजूद है और पी टी सी और सिस्टम्स लिमिटेड भी इस वक्त नेगेटिव में मौजूद है। और अगर मेजर सेक्टर में फर्टिलाइज़र के सेक्टर की बात करें तो फर्टिलाइज़र के सेक्टर में फौजी फर्टिलाइज़र, एंग्रो फर्टिलाइज़र, फातिमा फर्टिलाइज़र और एंग्रो कॉरपोरेशन और एफ बी पी पी एल मौजूद है, जिसमें से एफ एफ सी और एफर्ट और फातिमा इस वक्त पॉजिटिव में है और एफ एफ बी एल और एंग्रो इस वक्त नेगेटिव में परफॉर्मेंस अपनी शो कर रहे हैं। सेक्टर ओवरव्यू में आते हैं इस वक्त के सी हंड्रेड इंडेक्स के। K C hundred index sector overview में जो हमारा मेजर सेक्टर रिफाइनरी का है, उसने 2.15 परसेंट अपनी कम्युनिटी मार्केट कैपिटलाइजेशन को आज गेन किया हुआ है। आ, उसमें सिनर्जी, एनआरएल, अटक रिफाइनरी और पीआरएल मौजूद है। पीआरएल का बेसिकली अपर लॉक भी लगा हुआ है और उसके अलावा साथ साथ जो है वो बाकी ओवरऑल रिफाइनरी का सेक्टर भी पॉजिटिव मौजूद है। मेजर न्यूज़ रिफाइनरी की आज Pakistan को मिली है कि सऊदी अरब जो है वो Pakistan रिफाइनरी लिमिटेड में इन्वेस्टमेंट कर रहा है for the expansion of their plant. उसके साथ साथ रिफाइनरी के सेक्टर के केमिकल का सेक्टर है, केमिकल सेक्टर भी इस वक्त 1.21 परसेंट अपनी कम्युनिटी मार्केट कैपिटलाइजेशन को गेन किए हुए। कोलगेट, आईसीआई, ईपीसीएल इसमें मौजूद है। नेगेटिव सेक्टर की बात करेंगे, नेगेटिव सेक्टर में टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन का सेक्टर है, 0.7 परसेंट अपनी कम्युनिटी मार्केट कैपिटलाइजेशन को लॉस कर दिया है। सिस्टम लिमिटेड इसमें 0.82 परसेंट नेगेटिव बरकरार है। T R G zero point six nine percent negative मौजूद है। P T C zero point one three percent negative है। एवेंसन zero point five one five seven percent negative है और एयर लिंक जो है वो 0.85 परसेंट इस वक्त नेगेटिव में मौजूद है। टेक्नोलॉजी एंड कम्युनिकेशन के साथ साथ oil and gas exploration companies भी 0.5 परसेंट नेगेटिव इस वक्त मौजूद है। Technical Chart पर आते हैं के सी हंड्रेड इंडेक्स के। जिस तरीके से इस वक्त K C hundred index forty three thousand five forty nine point five four points के ऊपर मौजूद है और मार्केट में इस वक्त K C hundred index twenty five point nine nine overall twenty six points gain कर चुका है। हम देख सकते हैं कि मार्केट में ये एक रेजिस्टेंस लाइन मौजूद है मार्केट की और रेजिस्टेंस ट्रेंड लाइन जो ड्रॉ हुई हुई है फोर्टीन दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन से ड्रॉ हुई हुई है और इसने इसको कम बैक करना है जो कि इसकी लाइन ड्रॉ हुई हुई है टिल twenty eight twenty nine March twenty twenty two तक। मार्केट अगर इस लेवल के ऊपर आती है तो हम लोग जो है बुलिश डायरेक्शन में मूव अलोंग कर सकते हैं। साथ साथ मार्केट में जो आरएसआई इस वक्त मौजूद है, हम देख सकते हैं आरएसआई की जो ट्रेंड लाइन मौजूद है उसके ऊपर द डे बिफोर यस्टरडे और आज के दिन जो है वो आरएसआई की uh, जो ड्रॉ लाइन है वो मौजूद है। आरएसआई के जो पॉइंट्स हैं वो बेसिकली इस वक्त uh, हमारे पास 44.22 है और अगर हम uh, पास की बात करें द डे बिफोर यस्टरडे की, वेनसडे की, सॉरी थर्सडे की, तो हमारे पास 43.79 मौजूद है, जो कि एक इंक्रीज़ हुआ है टुवर्ड्स 44.22 पॉइंट्स के ऊपर। अगर मार्केट इस लेवल को जो कि इसकी ट्रेंड लाइन मौजूद है आरएसआई की 42.24 के ऊपर रहती है तो मार्केट की परफॉर्मेंस हाउएवर मंडे वाले दिन हम पॉजिटिव देख सकते हैं। इवन दो मार्केट की एक सपोर्ट भी मौजूद है जो कि forty forty three thousand एट्टी थ्री पॉइंट्स के ऊपर मौजूद है। साथ साथ मार्केट की दूसरी सपोर्ट 43,500 लेवल के ऊपर भी मौजूद है। अगर मार्केट इन दोनों लेवल के ऊपर क्लोज होती है तो हम मंडे वाले दिन जो है वो मार्केट को पॉजिटिव में होपफुली देख सकते हैं। साथ साथ नेगेटिव परफॉर्मेंस की अगर बात करें तो मार्केट की अगर इस इस वक्त सिचुएशन नेगेटिव रही और वॉल्यूम्स बेसिकली मार्केट में इस वक्त बहुत कम है। फिफ्टी मिलियन शेयर्स की अभी तक मार्केट में ट्रेड हो ट्रेडिंग हो चुकी है। इंटर इंटर इंट्राडे में। तो अगर मार्केट इस तरीके से सस्टेन नहीं कर पाती, अगर वॉल्यूम डिक्लाइन होते हैं और वॉल्यूम इंक्रीज़ नहीं होते तो वहाँ पर फिर forty two thousand seven hundred का सपोर्ट लेवल मौजूद है। Forty two thousand seven hundred का सपोर्ट लेवल के बाद हमारा forty thousand thirty eight thousand के दो सपोर्ट लेवल मौजूद हैं, जहाँ पे मार्केट जो है वो मूव बैकवर्ड कर सकती है। हाँ, तो ये ओवरऑल के सी हंड्रेड इंडेक्स की लाइव परफॉर्मेंस आज आप लोग डिस्कस करी। I hope ये आप लोग के लिए इन्फॉर्मेटिव है। अपने फीडबैक से ज़रूर हमें आगाह कीजिएगा। हमारी वीडियो को ज़रूर Like करें, Subscribe करें और कमेंट सेक्शन में अपने फीडबैक से ज़रूर हमें आगाह कीजिएगा। हम लोग यूट्यूब के ऊपर, इंस्टाग्राम के ऊपर, फेसबुक के ऊपर, लिंक्डइन के ऊपर, ट्विटर के ऊपर भी मौजूद हैं। आप हमें वहाँ पर फॉलो कर सकते हैं और अपने फीडबैक से ज़रूर हमें आगाह कर सकते हैं। Thank you.